Hello students, today we'll start our new topic which name is Laws of Exponents for Real Numbers. बच्चों आज हम Real numbers के उस पार्ट के बारे में बात करेंगे जो आपके आने वाले सभी चैप्टर्स में लगभग काम आएगा। ठीक है, हमें समझना है नंबर्स की पावर्स के बारे में, एक्सपोनेंट्स के बारे में। क्लियर? तो समझने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने पिछले चैप्टर्स को, पिछले लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लीज़ बच्चों उन्हें देखिए ताकि ये लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन करने से पहले कुछ लॉस को समझते हैं हम एक्सपोनेंट्स एंड पावर के बारे में। तो ये लो है, इनको अच्छे से ध्यान रखिएगा ताकि हम क्वेश्चन जब करें तो आप फटाफट से उसका आंसर ला पाओ, सोल्यूशन निकाल पाओ। क्लियर? तो पहले लॉ की मैं बात करता हूँ प्रोडक्शन के बारे में। प्रोडक्ट यहाँ पर हम करते हैं पर्टिकुलरली, प्रोडक्ट आप समझते हो, मल्टीप्लाई की बात करते हैं। प्रोडक्ट लॉ के बारे में यहाँ पे अगर मैं बोल रहा हूँ तो एक छोटा सा इस फॉर्मेशन को देखो, a to the power m into a to the power m which is equal to क्या बन गया आपका ये। ये क्यों बना, कैसे बना बच्चों? यहाँ पर ये इतनी सी बात बोलना चाह रहा है कि अगर दो नंबर है और दोनों नंबर्स का बेस इक्वल है, ठीक है, एग्जाम्पल से समझो आप इस, इसको अच्छे से। ये देखो फाइव टू दी पावर टू था और सेवन टू दी पावर टू था, करेक्ट है, एम आई राइट? अब यहाँ पर देखो बच्चों, पावर्स तो डिफरेंट है लेकिन इनका बेस जो है ना वो इक्वल है। ठीक है, इधर भी फाइव है तो इधर भी फाइव है। तो प्रोडक्ट लॉ क्या बोलता है, लॉ नंबर वन क्या बोलता है बेसिकली, अगर आपका बेस इक्वल है तो पावर्स ऐड हो जाएगी। क्लियर? तो बेस आपका फाइव था तो पावर्स ऐड हो गई। कैसे पावर्स ऐड हो गई? यहाँ पर टू है और यहाँ पर सेवन है, मैंने दोनों को ऐड कर दिया, करेक्ट बात। तो टोटल कितना बन गया आपका, सेवन प्लस टू नाइन, तो फाइव टू दी पावर नाइन बन गया इसका सोल्यूशन, करेक्ट है। ऐसे ही मैंने एक और एग्जाम्पल लिया, इसमें मैंने फ्रैक्शन वाला नंबर ले लिया, लेकिन आप नोटिस कीजिएगा बच्चों, यहाँ पर वो जो नंबर लिया है वो भी एक तरह से सेम बेस पर है। क्लियर? नाइन बाई टू इधर है, नाइन बाई टू ही इस साइड है, दोनों साइड बेस इक्वल है, इनकी पावर्स डिफरेंट है, लेकिन मेरा लो बोलता है कि अगर बेस इक्वल है तो उनकी पावर्स मैं ऐड कर सकता हूँ, एम आई राइट? तो मैंने यहाँ पर वही किया, कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर माइनस टू था, लेकिन इनडायरेक्टली अब जब ऐड करोगे तो नेगेटिव पॉजिटिव तो नेगेटिव ही होना है, तो इनडायरेक्टली वो रिजल्ट आपका जो बनेगा वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। क्लियर? जैसे यहाँ पर देखो फाइव माइनस टू मैंने किया थ्री बन गया, समझ आई? इजी है, बहुत ईजी है। ये छोटे छोटे कंसेप्ट है, छोटे छोटे लो है, ये एक बड़े क्वेश्चन को करने में बड़ा हेल्प करेगा। चलो नेक्स्ट समझते हैं, नेक्स्ट लॉ के बारे में समझते हैं। इस लॉ के बारे में क्या बोला गया है, क्वोशेंट लॉ। क्लियर? कुछ नहीं करना है बेसिकली। क्वोशेंट कब आता है, जब अपन अपन नॉर्मली डिवाइड करते हैं।
तो यहाँ पर डिवाइड वाला ही सिस्टम है पूरा। एक क्वेश्चन में बेस दोनों का सेम है, आप देख पा रहे हो, a to the power m divide by a to the power m, तो ये रिजल्ट इसका बन जाता है। यहाँ पर दो केसेस बन सकते हैं कि इसने बोला है if m is equal to greater than n, यानी हमें अगर रिजल्ट पॉजिटिव आना है तो ये ऊपर लेना पड़ेगा, और रिजल्ट अगर आपका इनडायरेक्टली अगर अगर नीचे वाला नंबर बड़ा है, यानी नीचे वाली पावर अगर बड़ी है, a to the power n लिख रहा है ना बच्चों, तो a to the power n अगर एन यहाँ पर बड़ा है तो रिजल्ट नेगेटिव आएगा, समझ रहे हो। इसको आप यहाँ से समझ नहीं पा रहे हो तो यहाँ मैंने मस्त एग्जाम्पल दिया है, आराम से क्लियर हो जाएगा आपका कंसेप्ट। मैं क्या बोलना चाह रहा था, two to the power seven है, two to the power five है, दोनों का बेस इक्वल है। अब आप देखो ऊपर जो है पावर वो सेवन है, बड़ी है, और नीचे पावर छोटी है, वो ये बात बोल रहा है, ये वाला पैटर्न फॉलो हो जाएगा। क्लियर। अगर ऊपर वाली पावर बड़ी है नीचे वाली छोटी है, तो आप बेसिकली क्या करोगे, नीचे वाले नंबर को जंप करा के ऊपर ले जाओगे, क्योंकि ये रूल है, अगर बेस सेम है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। कब? जब वो डिवाइड में होगा, डिवाइड में क्वोशेंट लो, लो नंबर डिवाइड में होगा। पहले प्रोडक्ट में था, प्रोडक्ट में था तो पावर्स क्या हो रही थी, ऐड, लेकिन अब ये डिवाइड में है इसलिए पावर्स आपकी होगी सब्ट्रैक्ट, ध्यान रखना। क्लियर। तो यहाँ पर मैंने सब्ट्रैक्ट किया, सेवन माइनस फाइव किया तो टू बन जाएगा, टू टू ज़ा फोर बन जाएगा। क्लियर। यहाँ पर केसेस मैंने लिखे, आप जरूरी नहीं है केसेस को लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, वो तो ऑटोमेटिकली ऊपर रखो चाहे नीचे रखो, सॉल्यूशन जब करोगे तो कट जाएगा या फिर अपने आप काम में आ जाएगा। क्लियर। लेकिन मैं बता रहा हूँ फिर भी आपको, कभी कंफ्यूज ना हो। क्लियर। नेक्स्ट पैटर्न में देखो मैंने ऐसा कुछ कर दिया, यहाँ पर दोनों का बेस इक्वल है, थ्री और थ्री ऊपर भी है और नीचे भी है, लेकिन इनकी पावर्स डिफरेंट है, ऊपर वाली छोटी है नीचे वाली बड़ी है। क्लियर। तो इस केसेस में अब की बार मैंने क्या कर दिया, आप ऐसे भी कर सकते थे, ऊपर भेज सकते थे और नीचे भी ला सकते हो। अगर ऊपर भेजोगे तो यहाँ पर रिजल्ट आपका नेगेटिव आएगा, जो पावर्स मिलेगी वो नेगेटिव मिलेगी, लेकिन उसको आप पॉजिटिव बना सकते हो। क्यों? डिनोमिनेटर में ले जाओ उसको, करेक्ट बात है ना। तो हाँ, तो ये मैंने थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, कुछ नहीं है इसमें। क्लियर, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। और आपको ये मैंने पैटर्न लिखा है समझने की तरह से। तो यहाँ आराम से बन गया आपका रिजल्ट। देखो फटाफट से मैं फाइव को नीचे लेके आ गया, क्योंकि बेस इक्वल है तो पावर सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। क्यों होगी? क्योंकि यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं। क्लियर। तो ये लो भी समझ में आ गया। क्लियर है, रिजल्ट आपका बन ही जाएगा, minus three to power minus two है और डिनोमिनेटर में चली जाएगी। क्लियर है बात। अब हम बात करते हैं बच्चों लॉ नंबर थ्री की। लॉ थ्री क्या बोलता है कि a to the power m और उसका ब्रैकेट क्लोज है और उसके ऊपर एक और पावर लगी हुई है। तो इनडायरेक्टली यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं कि पर्टिकुलर बेस पे टू डिफरेंट पावर्स हैं, अगर वो ब्रैकेट्स के बाहर है तो आपको पता है जब ब्रैकेट हटता है तो मल्टीप्लाई हो जाता है। क्लियर। तो यहाँ पर भी वही सेम हुआ है। एग्जाम्पल से समझते हैं, फाइव टू दी पावर टू है, उसकी भी पावर मैंने थ्री लगा रखी है, करेक्ट है ब्रैकेट में। तो बेसिकली अब क्या होगा, जब इसको ओपन करेंगे ब्रैकेट को तो वो दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगी। क्लियर, डिवाइड नहीं करना है, मल्टीप्लाई करना है।
एक एग्जाम्पल नेगेटिव भी ले लो, अगर पावर माइनस टू है और होल पावर फोर है तो वो भी डिवाइड नहीं होगा, मल्टीप्लाई होगा। Clear, normal multiply minus two and four को मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर इंटू टू माइनस का एट चला जाएगा। क्लियर, इस केस में कुछ नहीं करना है, इजी सा कंसेप्ट था, पहले भी आप ऑलरेडी इसको आता है, काफ़ी क्वेश्चंस में आपने इसको यूज़ किया है। क्लियर, लो नंबर फोर की मैं बात करता हूँ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये यही लो है, क्योंकि बच्चे इसमें मैक्सिमम टाइम कंफ्यूज होते हैं। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं हो रहा है। यहाँ पर ये क्वेश्चन का मैंने एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसको समझना है और बाकी इस पैटर्न पर काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स बुक में ट्राई करना है अगर आपको इस इस वाले लो को अच्छे से करना है तो। इसीलिए कह रहा हूँ स्पेशली मैंने इसको क्यों किया है, इसको पॉइंट, ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करता है क्योंकि बच्चे यहाँ से यहाँ ले जाने में बड़ी दिक्कत करते हैं। क्लियर, जैसे मैंने देखा a to the power m by n था, क्लियर, तो इसको मैं लिख सकता हूँ m into one by n, correct. तो वन बाई एन का मतलब क्या होता है, वो स्क्वायर रूट वाली प्रॉपर्टी है, रूट वाली प्रॉपर्टी में आ रहा है, है ना। जैसे एंथ रूट है यहाँ पर, यहाँ पर एंथ रूट बन जाएगा ये वन बाई एन है ना, तो यहाँ एंथ रूट बन जाएगा ए का, और होल मैंने क्या कर दिया एम। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता था, कैसे कि पहले मैं इसको a to the power m कर देता क्योंकि पावर एम था, उसके बाद मैं होल रूट कर देता। क्लियर है, एग्जाम्पल से समझो कि three to the power three by five लिखा हुआ है, यानी इनडायरेक्टली यहाँ पर बच्चों क्या है, two into one by five. दोबारा सुनना, दोबारा सुनना, क्या पावर है यहाँ पर, two into one by five, ठीक है, अलग अलग करके मैं लिख सकता हूँ। तो मैंने क्या किया यहाँ पर थ्री टू दी पावर सबसे पहले थ्री टू कर दिया, ये ये वाला देख लो, three to the power two कर दिया। अब देन वन बाई फाइव जो पावर से उसको वन बाई फाइव को क्या लिखोगे आप, वो प्रॉपर्टी आती है रूट वाली। क्लियर, तो फिफ्थ रूट बन गया यहाँ पर, करेक्ट। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि पहले फिफ्थ रूट कर दो थ्री का, उसके बाद पावर लगा दो टू। ये क्वेश्चन आपको देख रहे हो ना, इसके अलावा साधारण सिंपल क्वेश्चन लेना है और ट्राई करना है, सिंपल सी बात, जब आपको समझ आएगा ये। क्लियर, तो ये थे कुछ लॉस। अब कुछ आइडेंटिटीज है, कुछ प्रॉपर्टीज है, वो भी आप देख लो, क्वेश्चन करने में बड़ी आसानी होगी। क्लियर, चलो ये है पॉइंट्स टू रिमेंबर, ये कुछ आइडेंटिटीज है या कुछ सॉल्यूशंस हमने किए होंगे क्वेश्चन, उसका रिजल्ट निकला है। चलो बच्चों कैसे करना होगा इनको, एक नंबर है ए, एक नंबर है बी, इट मीन्स दो वेरिएबल्स नहीं है। क्वेश्चन यहाँ पर देखो डायरेक्टली, ये तो मैंने प्रॉपर्टी लिखी है तो उसको मैं ओपन करके इसे लिख सकता हूँ। जस्ट लाइक फाइव इंटू सेवन दो अलग अलग नंबर से होल पावर्स टू लगा हुआ है, करेक्ट है। तो इनको मैं अलग अलग करके भी लिख सकता हूँ मल्टीप्लाई में प्रोडक्ट के रूप में। तो मैं five to the power two multiply seven to the power two, correct है। इजी था, बहुत ईजी था, काम आएगा आपका आगे। क्लियर, ऐसे ही मैं डिवाइड वाले पोर्शन था, क्लियर, क्वोशेंट वाला पोर्शन, डिवाइड वाला पोर्शन था, टोटल पावर एम है, उनको आप अलग अलग करके लिख सकते हो फ्रैक्शन वाली फॉर्म में, a to the power m, b to the power m. Just like three by L eight की होल पावर फाइव है, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, three to the power five denominator में a to the power five, correct है, समझ रहे हो, ये इतना सा कंसेप्ट है। एक और, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है, ये ध्यान रखना, किसी भी वेरिएबल या किसी भी नंबर, दोबारा सुनिएगा, किसी भी वेरिएबल या किसी भी नंबर की पावर अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब which is equal to one, वो हमेशा वन के इक्वल होगा, करेक्ट है, ठीक है। A to the power zero which is equal to one, यानी अगर मैंने कोई नंबर भी लिया ना यहाँ पर, वो भी वन के इक्वल होगा। ये प्रॉपर्टी हमें ध्यान रखना है, इसका प्रूव मैं बाद में कराऊंगा, ओके। चलो फोर्थ नंबर की प्रॉपर्टी पे ध्यान देते हैं। अगर a to the power minus m है तो उसको डिनोमिनेटर में भेजेंगे तो पॉजिटिव बन जाएगा, करेक्ट है, ये बन गया। क्वेश्चन भी किया है इससे पहले अपन ने, जैसे seven to the power, sorry, जैसे seven to the power one by minus two था तो one by seven to the power two बन जाएगा, डिनोमिनेटर में चला जाएगा, करेक्ट है, समझ आ रहा है बच्चों अच्छे से, क्लियर। ऐसे ही यहाँ पर अगर नेगेटिव पावर है डिनोमिनेटर में तो जब आप उसको ऊपर लेके जाओगे न्यूमिनेटर में तो पॉजिटिव हो जाएगी। बस इतना सा ध्यान रखना है कि अगर पावर्स को आप न्यूमिनेटर से डिनोमिनेटर में लेके जा रहे हो तो पावर की साइन में, सिंबल में चेंज हो जाएगा, प्लस का माइनस और माइनस का प्लस में, इतना सा ध्यान रखना, बाकी क्वेश्चन समझ लेंगे हम। यहाँ पर लिख रहा है आइडेंटिटी फाइव में root five, root a, root a को हम लिख सकते हैं a to the power one by two. अभी मैंने करवाया था, वो प्रॉपर्टी देखी थी, लो देखा था हमने, वो लो का थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन यहाँ पर है। सेवन्थ रूट ए यानी सेवन्थ रूट ए का ही एक नंबर का सेवन्थ रूट है, उसको कैसे लिख सकते हैं one by seven. Just like example ले रहा हूँ मैं, थ्री ले रखा है, थ्री रूट सेवनटीन, सेवनटीन लिखा हुआ है, तो seventeen one by three correct, ठीक है। सेवनटीन की पावर कितनी हो जाएगी अपनी वन बाई थ्री। समझ में आ गई, क्लियर है, कुछ भी नहीं है, नॉर्मल सी बातें हैं, अच्छी अच्छी पहले भी पढ़ चुके हो आप, वही मैं दोबारा बता रहा हूँ। अब आप बात करते हैं सिक्स नंबर के लो की। सिक्स नंबर का लो क्या बोलता है, माइनस ए की पावर अगर एम है तो उसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, क्लियर, लिख ही सकते हैं, जिसका कोई नहीं होता उसका वन तो हमेशा होता ही है अवेलेबल। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर इनको सेपरेट कर दिया इस लो से, इस लो से, इस लो से मैंने अलग अलग कर दिया। यहाँ पर एक नंबर तो मेरा ए है और दूसरा नंबर माइनस वन है। एग्जाम्पल के थ्रू समझो कि यहाँ पर माइनस का टेन था, उसकी पावर कितनी लगी हुई है, फाइव लगी हुई है। तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ minus five to the power five into ten to the power five, क्योंकि वापस जब एड करेंगे तो वापस वही बन जाएगा। अभी बताया था a to the power m into b to the power m, तो a into b to the power whole power m, अभी बताया था मैंने, ये रहा, क्लियर है, ये वाला प्रॉपर्टी मैंने यहाँ यूज़ किया, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस फाइव की वन की पावर फाइव थी तो माइनस का वन ही होना है, और ये मैंने ऐसे लिख दिया, रिजल्ट इसका ये बन जाएगा। तो हमने क्या देखा बच्चों, यहाँ पर पावर अगर नेगेटिव है, सॉरी पावर अगर ओड नंबर है तो रिजल्ट हमेशा नेगेटिव बनेगा। लेकिन अगर इस केस में देखो, नेक्स्ट केस में अगर पावर आपकी पॉजिटिव है, क्योंकि माइनस वन की पावर अगर मैंने पॉजिटिव ली है तो बेसिकली ये वन बन जाएगा, तो रिजल्ट आपका नेगेटिव नहीं पॉजिटिव आएगा आपकी बार।
समझ रहे हो? इसको दोबारा देखना एक बार। अब हम छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं, बाकी कुछ क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बचाऊँ बताऊँगा अच्छे अच्छे। क्वेश्चन है आपका five to the power seven into five to the power four divide by five to the power eight. ठीक बात, तो मैंने इसको ऐसे लिख सकता हूँ, डिवाइड में है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको, करेक्ट एकदम, एम आई राइट। नाउ हमें क्या करना है, इक्वल टू बेस इक्वल है तो पावर्स एड हो जाएगी, बेस इक्वल है तो पावर्स एड हो जाएगी। कब होगी, जब वो मल्टीप्लाई में, तो मल्टीप्लाई में था तो मैंने पावर्स एड कर दी, सेवन प्लस फोर कर दिया। अब आप देखो बच्चों यहाँ इलेवन हो गया, सेवन प्लस फोर। अब आप फिर एक बार प्रॉपर्टी देखो जो लो देखा था हमने, डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर का लो था, क्वोशेंट लो जो सेकंड नंबर का लो था, उसमें क्या बोला था, पावर्स इक्वल है, सॉरी पावर्स, पावर्स नहीं, बेस अगर इक्वल है और आपके वहाँ पर डिवाइड का सिंबल है, मल्टीप्लाई नहीं डिवाइड है, तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती है। तो देखा हमने यहाँ पर बेस इक्वल था, पावर्स अलग अलग थी, तो वहाँ एट इलेवन माइनस एट हो गया, करेक्ट है, ये आपका रिजल्ट बन गया, सोल्व कर लिया मैंने फर्दर। चलो एक और क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। इवेल्युएट करना है इसको, छोटा सा क्वेश्चन है, फ्रैक्शन की फॉर्म में है बाकी, ठीक है। वन बाई टू की पावर फाइव है, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ अलग अलग करके, सेम है माइनस टू बाई थ्री है, इसको मैं अलग अलग करके ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, करेक्ट है। अभी मैंने जस्ट लो पढ़ाया आपको, प्रॉपर्टीज़ पढ़ाई, ऐसे ही थ्री बाई फाइव को मैं अलग अलग करके लिख देता हूँ, ठीक है। अब हमने क्या किया, वन की पावर फाइव है तो वन बन जाएगा, टू की पावर फाइव तो मैंने ऐसा कैसा छोड़ दिया, लेकिन माइनस टू की पावर फोर थी बच्चों, आपको पता है अभी थोड़ी देर पहले मैंने समझाया था कि कभी भी आपके नेगेटिव नंबर की पावर अगर इवन नंबर आती है तो रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव बनता है, तो आपका टू टू दी पावर फोर बन जाएगा। नाउ थ्री की पावर फोर था, लिख दिया वैसा का वैसे ही। सेम एज यहाँ पर मैंने क्या किया, आपने देखा था अगर नेगेटिव है तो डिनोमिनेटर से नेगेटिव न्यूमिनेटर में जाएगा तो पॉजिटिव बन जाएगा, और पॉजिटिव है तो नेगेटिव बन जाएगा, तो इंटरचेंज हो गया, नंबर फाइव थ्री हो गया। अब हमें थोड़ा सा इसको सोल्व करना था बेसिकली, तो क्या किया मैंने, टू टू दी पावर फोर था, यहाँ पर फाइव था, तो यहाँ पर बेस इक्वल था, डिनोमिनेटर में था, तो माइनस हो जाएगा, जो मैंने कर दिया। सेम एज यहाँ पर ये इक्वल टू है, सॉरी यहाँ पर मल्टीप्लाई है और बेसिकली थ्री टू दी पावर फोर है और थ्री टू दी पावर वन है, और मल्टीप्लाई में पावर एड हो जाएगी, क्यों, बेस इक्वल है, तो यहाँ पर हो गया, तो रिजल्ट आपका बन गया ये। समझ आया बच्चों? तो ये था आज आपका चैप्टर, आई होप आपने इसको अच्छे से समझा होगा, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए बच्चों इतना ही काफ़ी है, इस वीडियो को समझ नहीं आया था दोबारा देखना। आज के लिए thank you, thanks a lot बच्चों, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, बाय बाय।